हेलो एन बेलकम बैक अगें टू दे चैनल हर से सी सम्थिंग न्यूंगे फिर से एक बार तो भाई आप विडियो सबसे पहले आप ही देख पाऊगे तो पैल आइकन है वो ध्यान से दबा दीना ब्लूटूथ स्पीकर होते हैं ब्लूटूथ यरफॉन्स होते हैं जो बैटरी इंडिकेटर होता है वो नहीं होता है ऐसा आपको मालूम होगा यहां कोई ऑप्षे और डिया जाता है कि हमें पता चल सके कि हमारे जो Bluetooth डिवाइज है उन्वेसा है जो बैटरी है वो कितनी बची हुई है ठीक है ना ही हमें ये पता चलता है कि जो बैटरी है वो कितने परसेंटेटेट Przyढ़े तो इस डिजो हम आज हम ऐसे भात करने वाले हैं कि कैसे हम इन डिवाइज की परसेंटेज को पता कर पाएंगी कि उनमें जो बैटरी परसेंट है जो वो कितनी बची हुई है ठीक है इस बीडियों हम completely अच्छी तरह से बात करेंगे बहुत ही इसली तरीके से के हम कैसे जानबाएं कि जो हमारे डिवाइस Bluetooth डिवाइस हैं उनमें जो बैटरी है वो कितनी बची हुई है ठीक है तो आज इस वीडियो में हम जाने वाले हैं तो सबसे पहले उसके लिए हमें चलना पड़ेगा अपनी फोन की स्क्रीन पर तो चलो भाई चल लेते अपनी फोन की स्क्र पर इसके लिए सबसे पहले आपको करना क्या होगा आपको सबसे पहले प्ले स्टोर में जाना पड़ेगा प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको एक एप्लिकेशन को डाउनलोड करना होगा ठीक है तो प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको शर्च बार पर क्लिक करना है स जैसे आप Bluetooth audio budget सर्च करते हैं इससे पहले आपको फर्स्ट ही एप्लिकेशन आपको देखने को मिल जाएगा जिसमें लिखा होगा ब्ल्यूटूथ आपको करने के बाद आपको जो है इंटरफेस कुछ इस तरीके का देखने को मिलेगा जो कि एक ब्लीटूट और तमाम ऑप्शन देखने को मिल रहा है इसके बाद आपको करना गया होगा आपको काफी सारे यहाँ पर ओप्शन मिल जाएंगे तो अबस करना ऐखना ripped होगा कैने के आपका कोई Bluetooth headphone या फैर कोई speaker है तो सबसे पहले हमें उसको अपनी Bluetooth से connect करना आए तो सबसे पहले हम Bluetooth में चले जाते हैं Bluetooth में चले जाने के बात हम connect करते हैं अपने डिवाइस को टब भी हम kar purity अपने डिवाइस को जैसे कि हमारा जो headphone है एफughter है एस एच एच का headphone है इसको हम connect कर रहे हैं अपने फिर जैसे हम एसको connect कर लेंगे ठीक है अभी तो यह कनेक्ट हो रहा चलो इसको कनेक्ट हो जाने तो ठंक से तो भाई जैसे ही आपका जो ब्लुटूथ स्थे कर यह फिर और फुर कनेक्ट हो जाए इसके बाद आपको करना क्या है आपको यहांसे कट करना है अपनी इस चलो try अपन करना है इसके बाद इस application को launch करना यानि कि open करना है open करने के बाद आपको interface firstly ऐसा मिलेगा तो आपको करना क्या है आपको यहाँ पर चेक का option पर क्लिक करना है जैसी आप यहाँ पर चेक करते हैं तो यह कुर्यर device को चेक कर पाएंगे कि उसमें जो बैटरी है वो कितनी बची हुई है या फिर वो आपका charge है या फिर नहीं है यहां से आप इस battery capacity देख पाएंगे कि आपका battery कितना charge है और हाँ यहां से आप और भी option है यहां से आप चेक कर सकते हैं आप कितने device connect हुए है और उनकी आपको battery कितनी बची हुई है वो भी यहां से चेक कर सकते हैं तो उम्मीद करते हैं आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा अगर आपका कोई doubt रह जाता है तो या comment जरूर कर देना हम अगली वीडियो में आपके comment को पिक करके doubt क्लियर कर देंगे और हाँ अगर वीडियो अच्छी लगी हो कुछ भी अच्छा लगाओ वीडियो में तो लाइक कर देना ओके तो भाई जैसा कि आपने फोन स्क्रीन पे देखा तो भाई हमें केबल एक application को download करना पड़ता है उसके बाद जो हमारे device आपके फोन से connect होते हैं जैसे ही आपके फोन से connect होते हैं और आप उस application को start करते हैं और start के जाके उस पर जो option होते हैं उनको क्रिक करते हैं तो जो आपके device होते हैं उनकी battery जो बच्ची हुई है वो शो कर देता है और यह definitely विल्कु पर निरे तक दम सही है fresh application है तो ऐसे करके हम अपने device की आराम से battery चेक कर सकते हैं वो चार्ज है या फिर चार्ज नहीं है या फिर battery कितनी बच्ची हुई है तो ऐसे आप जान पाएंगे उम्मीद करते हैं आपको वीडियो बिल्कुल अच्छी तरह कैसे समझ में आ गई होगी तो भाई यार वीडियो को कर दो लाइक चैनल में नहीं हो तो कर दो चैनल को सब्सक्राइब ऐसी वीडियो पाने के लिए हम मिलते हैं आप से जल्दी एक और निव एक्साइटेट वीडियो में और अगर आप चाहते हैं इसकी अनबॉक्सिंग फोट्रोन पीटेन ब और भाई हम मिलते हैं आप से जल्दी निव वीडियो में अपना खयाल रखो अपनी फैमिली का खयाल रखो एंड इस्टे हैपी बब बाई